हेलो मित्रों, आज हम अपने Pharma Path चैनल पर लेकर के आए हैं एक और न्यू मेडिसिन। आज हम बात करेंगे सेट जॉइंट K27, जो कि क्लिफोर्ड का ब्रांड है सेट जॉइंट। हम टोटली बात करेंगे K27 ने कैप्सूल के बारे में कि कैप K27 का यूज़ कहाँ पे किया जाता है, बेनिफिट क्या रहता है, Price क्या है मार्केट में, और साथ ही साथ बात करेंगे कि इसका साइड इफ़ेक्ट क्या रहता है हमारी बॉडी पे। इन सब टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से देख लेते हैं K27, जो कि अलग-अलग कंपनियों में अलग-अलग नाम से आता है, बट उसमें जो है K27 जो है मार्क हमेशा से ही लगा रहता है। और इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है इसके बारे में हम देखेंगे। जैसे कि हमने लिया है ये रेपर आप देख पा रहे होंगे, जो कि लीफोर्ड का ब्रांड है, जो कि सेट जॉइंट के नाम से आता है। सेट जॉइंट के नाम से K27 का कैप्सूल है। तो इसके बारे में फुल्ली डिटेल बात करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि K27 का यूज़ कहाँ पे किया जाता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे फुल्ली कि K27 soft gel capsule is a combined medicine that use to treat nutritional and deficiency. कहने का मतलब जो K27 soft gelatin capsule होता है ये कंबाइंड मेडिसिन से बना होता है। इसका यूज़ जो है ट्रीट करने के लिए न्यूट्रिशनल, जैसे न्यूट्रिशनल इसमें काफ़ी कंबाइंड मेडिसिन, जैसे कि बताया गया कि कंबाइंड मेडिसिन होते हैं इसको, तो इसको न्यूट्रिशनल के रूप में यूज़ करते हैं। जैसे कि वेरियस डिजीज़ हो जाते हैं न्यूट्रिशनल से रिलेटेड, विटामिन की कमी के कारण, तो उन सब विटामिन विटामिन से जो आपको डिजीज़ हुआ है उसको ट्रीट किया जाता है। तो इसके पर्पस के लिए इसका यूज़ करते हैं। और आगे इस, इसका कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं, help in proper growth and development of the cell. जैसे कि सेल जो हमारे कोशिकाएं होती हैं, सेल से हमारी बॉडी बनी हुई है, उसको जो है ग्रोथ और डेवलपमेंट प्रोवाइड करती है जो K27 soft gelatin capsule होता है। इसका use growth and development of cell के लिए किया जाता है। एंड बोन, बोन मीन्स की हड्डियों के लिए, और इम्प्रूविंग the heart health, और इम्प्रूव करता है हार्ट हेल्थ के लिए, कि हार्ट के लिए भी ये काफ़ी बेनिफिशियल साबित होता है, और हड्डियों के लिए खास करके ये बहुत ही बेनिफिशियल है। जो कि K27 ने आपको कैप्सूल जो दिया जाता है, डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, तो ये बोन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम रहती है उसको वो रिमूव करने का काम करती है या रिड्यूस करती है।
Also help the protein synthesis और प्रोटीन सिंथेसिस भी करती है। तो आगे बात कर लेते हैं, चलिए देख लेते हैं कि और, और कौन सा यूज़ होता है। सिंथेसिस करने के साथ साथ ये प्रोटीन के साथ साथ और ये जो है production of the blood cell like, जैसे कि ये प्रोडक्शन ये ब्लड को भी बनाती है, जैसे बॉडी में रेड ब्लड सेल हो गया, जो रेड ब्लड हो गया उसको बनाती है, वाइट ब्लड डब्ल्यूबीसी का भी ग्रोथ करती है, साथ ही साथ इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करती है। तो इन सब में इसके लिए यूज़ किया जाता है। और चलिए देख लेते हैं इसके बेनिफिट क्या रहते हैं हमारे बॉडी पे जो इसका हम यूज़ करते हैं। तो इसका जो है ट्रीटमेंट के लिए यूज़ करते हैं, prevention of the certain condition, low level of the calcium and vitamin D जो होती है। कहने मतलब जब हमारे बॉडी के अंदर कैल्शियम और विटामिन डी की जब कमी आ जाती है तो उस केस को और ट्रीट करने के लिए हम जो है K2-7 Capsule का यूज़ करते हैं। एंड बोन लॉस, कहने का मतलब ऑस्टियोपोरोसिस जो है बोन लॉस हो जाता है या हड्डियों में कमजोरीपन आ जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस वीक बोन हो जाते हैं, आपके हड्डियां जो होती हैं उसको कमज़ोर हो जाती हैं, उस केसेस में इसका यूज़ किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं ऑस्टियोमलेशिया या रिकेट्स जो होते हैं, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है, कैल्शियम की कमी से होने वाला रोग है और ऑस्टियोमलेशिया जो है। और decrease activity of the parathyroid gland, और डिक्रीज एक्टिविटी कर देता है पैराथायरॉयड ग्लैंड के लिए, जो कि है hypoparathyroidism, other bone disease और अदर बोन डिजीज़ के लिए इसका यूज़ करते हैं। बोन से रिलेटेड किसी भी डिजीज़ को ये प्रिवेंट करने के लिए या ठीक ट्रीट करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है, जो कि K2-7 Capsule का यूज़ किया जाता है, जो कि डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, फिजिशियन के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, आपको सजेस्ट किया जाता है। ये केवल इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, है जो कि आपके लिए हम अपने Pharma Path चैनल पे लाए हुए हैं। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं कि K2-7 आपको मार्केट में कितने रुपए में आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो मार्केट में बात कर लिया जाए कि K2-7 जो है सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल जो है टेन कैप्सूल रहता है, इसमें वन स्ट्रिप में, एक स्ट्रिप में जो है कहने मतलब एक पत्ते में जो है आपको टेन कैप्सूल मिलेगा। इसको सप्लीमेंट के तौर पे यूज़ करते हैं, जैसे कि न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के लिए या कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए या विटामिन डी की कमी को दूर करने के लिए, इन सब के लिए यूज़ करते हैं। ये मार्केट में एक्चुअल इसकी Price तो अलग-अलग कंपनी पे डिपेंड होती है कि इसकी जो मार्केट की Price होती है अलग-अलग रहेगा। ये डेढ़ सौ से लेके ढाई सौ तक, तीन सौ तक आपको मिल जाएगी मार्केट में। लेकिन हम एक कैप्सूल जो कि ये अपने विकिपीडिया से हमने उठाया तो उसमें जो है आपको एक सौ सत्तर रुपये का जो Price रखा हुआ है, जो कम से कम जो मिनिमम Price आपको वो वन फिफ्टी, जो कि ये वन फिफ्टी से और मैक्सिमम Price की बात कर लिए टू फिफ्टी तक लगभग में आपको मिल जाएगी। ये अलग अलग कंपनियों के ऊपर डिपेंड करता है, उसके ब्रांड के ऊपर डिपेंड करता है कि किस रुप, कितने रुपए में आपको वो मेडिकल स्टोर या डिस्पेंसरी शॉप से आपको उपलब्ध हो जाएगी। ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है जो कि आप अगर ये मेडिसिन लेते हैं तो अपने डॉक्टर से सजेस्ट सजेशन और प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग ही लें ताकि आपके बॉडी पे कुछ साइड इफ़ेक्ट ना शो हो। तो चलिए साइड इफ़ेक्ट के बारे में देख लेते हैं कि साइड इफ़ेक्ट हमारे बॉडी पे क्या होता है। इसको और लेने से ज़्यादा टाइम तक हम कंज्यूम करते हैं तो इसका का क्या साइड इफ़ेक्ट हो शो होने लगता है। जैसे कि डायरिया, इसको ज़्यादा लेने से हमें क्या होता है कि डायरिया जैसे साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाता है, कॉन्स्टिपेशन जैसे हेडेक है, ट्रेडसनेस जैसे ये सब जो है प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि कहने मतलब पेचिश पड़ने लगता है, पेट अच्छे प्रॉपर रूप से साफ़ नहीं होता है, सिर में दर्द बना रहता है, ये सब इसके जो हैं साइड इफ़ेक्ट शो होने लगते हैं। और वीकनेस, कमजोरी जैसे महसूस होने लगती है, जो कि वीकनेस महसूस होने लगता है, कमजोरी हो जाती है, नोजिया वोमिटिंग जो कि इसके टेस्ट पे ऊपर डिपेंड करता है, नोजिया वोमिटिंग होने लगती है, मसल्स डिजीज़ होने लगता है अगर हम इसको ज़्यादा कंज्यूम कर लेते हैं तो। तो K-2-7 से रिलेटेड पूरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अब तक हमने लाया, जो कि अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से आपको फुल्ली डिटेल बताया कि इसमें जो मटेरियल कौन-कौन से रहते हैं और इसका कहाँ पे यूज़ किया जाता है, बेसिकली किन किन केसेस में, और जो आपके डॉक्टर वगैरह हैं ये आपको किस प्रकार से प्रेस्क्राइब करते हैं। तो इसी प्रकार से इन्फॉर्मेटिव पाने के लिए हमारे Pharma Path चैनल को फॉलो करें ताकि हम इसी तरीके से अपने Pharma Path चैनल पे मेडिसिन और फार्मेसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक लाते रहें। Thank you friend.